लड़कियों पे जो प्रेशर बनाया जा रहा है, अगर वो बाहर घूमता रहेगा तो ऐसा ही प्रेशर बना।
पहले अरेस्ट करो, then investigation करो, वरना तो धीरे धीरे वही, कल विनेश ने भी ट्वीट किया, धीरे धीरे लड़कियां टूट जाएंगी।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद है Haryana के Sonipat में, जहां पर आज 10 जून को पहलवानों ने खाप, किसान संगठन, महिला संगठन और जो भी संगठन उनके समर्थन में थे, सबकी एक साझी मीटिंग बुलाई थी, जिसमें वो लोग उनके सरकार के साथ क्या बातचीत हुई है और किस मुद्दे तक सरकार उनके पास सहमति बनी है और किन मुद्दों पर सहमति नहीं बनी है, वो स्पष्ट करने के लिए बैठक बनी थी। और साथ में आंदोलन के आगे की रणनीति क्या होगी इसको लेके चर्चा की, क्योंकि बीच में कई दिनों से मीडिया में और बाकी जगह इस तरह की खबरें चलाई जा रही थी जो किसान संगठन में पहलवानों को लेकर अलग है या उनकी समझ कुछ अलग हो रही है, दोनों मतभेद हैं। इस तरह कई सवाल मीडिया में बार बार उठाए जा रहे थे। वो चुपके से वो मंत्रियों से मिल रहे हैं और उनकी जो क्या बातचीत हो रही है आम जनता के सामने नहीं आ पा रहा है। तो इन्होंने उसका स्पष्टीकरण आज सबके सामने दिया और उन्होंने साफ कहा सरकार उनके कई मुद्दों पर उनके साथ है, उसके साथ साथ कुछ ऐसे सवाल हैं जो अभी अनसुलझे हैं, खासकर जो Brijbhushan की गिरफ्तारी का सवाल है वो एक सबसे बड़ा मसला है जो सरकार और इनकी बातचीत में फंसा हुआ है। सरकार ने 15 जून तक का समय मांगा है, जो 15 जून तक दिल्ली पुलिस अपनी जांच रिपोर्ट कोर्ट में फाइल कर देगी। और इन्होंने भी यही बात पंचायत के सामने रखी और पंचायत ने भी इनको कहा है जो अगले 15 तारीख तक आप लोग इंतजार करिए, 15 के बाद आंदोलन हो सकता है फिर एक बार शुरू हो और जंतर मंतर की तरफ बढ़े। ये एक इस मीटिंग में मोटा मोटी जो सार निकला वो ये है, पहलवानों ने अपनी बात कही और पहलवानों के पास जो अलग जनसंगठन के लोग शामिल हुए थे उन्होंने अपनी राय क्या रखी है, सुनिए उन्होंने इस पूरे वीडियो में क्या कहा है।
आज की पंचायत इसलिए बुलाई गई थी कि सरकार के साथ जो पहलवानों की वार्ता चल रही है उसमें जो सहमति के बिंदु हैं वो आपस में साझे किए जाएं, और आज इस पंचायत में सारे बिंदु साझे करके ये सलाह बनी है कि जब तक Brijbhushan की गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक ये आंदोलन जारी रहेगा। अब इसकी फॉर्म क्या होगी आंदोलन की 15 के बाद जो है वो हमारे पहलवान आपस में बातचीत करके और वो हमें बताएंगे। जिस तरह से पहले भी हम उनका समर्थन करते रहे हैं उसी तरह से जो भी फैसला उनके द्वारा लिया जाएगा उसका समर्थन होगा।
उसमें एक पक्ष तो जो बातें सरकार के साथ इन्होंने पहलवानों ने बताई वो पॉजिटिव दिशा में जा रही है, मगर एक पक्ष जहां बाकी है, पहलवान भी और समाज भी Brijbhushan की गिरफ्तारी चाहते हैं, सरकार अभी तक उसको गिरफ्तार करने के मूड में नहीं है। ये तो हमें पहले ही पता था कि सरकार जब पोस्को एक्ट एक ऐसी एक्ट है इस देश के अंदर, अगर लग जाता झूठा लागो साची लागो, सबसे पहले उसकी में गिरफ्तारी होती है, इंक्वायरी बाद में होती है। उसको पूरा समय दिया गया गवाह तोड़ने के लिए, उसको पूरा समय दिया गया उनको प्रभावित करने के लिए जिन्होंने बयान दिए थे।
ये पुराना तरीका है संघ परिवार का, वो सरकार में है, उनका यही तरीका है कि वो डराते हैं, धमकाते हैं, कोशिश करते हैं आंदोलन टूट जाए, जिस तरह से शायद वो कोशिश कर रहे हैं जो माइनर लड़की है उसके साथ, और फेक न्यूज़ फैलाते हैं।
164, 161 के बयान हुए, 164 के बयान हुए, काफ़ी दिन हो गए।
उसके बाद टूटने का क्या मतलब है, हमें तो खुद नहीं समझ में आ रहा है। तो प्रेशर है, और उनकी वीडियो उठा के देख लो, लड़की के फादर की, बोल रहा है हम पे प्रेशर है, डर है, घबराहट है।
थी, मतलब हमें कभी खिलाड़ियों के ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं था। ये ज़रूर था कि जिस तरह से रात में बुला के मीटिंग्स की गई उससे लोग खुश नहीं थे, लेकिन आज पूरी जो भी थे, मतलब विमेन ऑर्गेनाइजेशंस भी थी, खाप पंचायत के लोग भी थे, किसान संगठन भी थे, सबने यही कहा है कि जो भी पहलवान तय करेंगे, जिसमें गिरफ्तारी एक बिल्कुल अहम चीज़ है बाकी सारी डिमांड्स के साथ साथ, वो अगर 15 तक तय होता है तो ठीक है, नहीं तो आंदोलन फिर आगे चलेगा। और एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की बात हुई है, सॉलिडारिटी कोऑर्डिनेशन कमेटी।
हमारे यहाँ संयुक्त किसान मोर्चा ने भी 7 तारीख को दिल्ली में ये बोला कि हमारा समर्थन जारी रहेगा, लेकिन हम ये जरूर चाहते हैं कि Brijbhushan की गिरफ्तारी हो, क्योंकि वो जो आरोप लगे हुए हैं वो इतने ग्रेव और संगीन हैं कि मेरे ख्याल में कोई और केस नहीं होगा इतने गंभीर आरोप लगने के बाद कोई ना पकड़ा गया हो, गिरफ्तारी ना हुई हो। और आज जो राष्ट्रीय महिला आंदोलन के प्रतिनिधि यहाँ पर आए थे, उन्होंने भी ये भावना व्यक्त की है कि उसकी गिरफ्तारी को एक शर्त के रूप में जरूर रखा जाना चाहिए और यही आम सहमति यहाँ पे बनी है जो पहलवानों के सामने रख दी गई है।
अगर कार्रवाई नहीं होती है तो हमारा धरना फिर से हम मतलब चालू ही है, प्रोटेस्ट नहीं कर रहे, लेकिन धरना खत्म नहीं हुआ है। और 15 तक अगर सख्त डिसीजन नहीं लेती है तो हमारा फिर से कंटिन्यू करेंगे हम।
वो 15 के बाद जो हम बैठ के एक बार जंतर मंतर भी हो सकता है, रामलीला मैदान भी हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है।